हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? मैं हूं किशोर तेजवानी, आप लोगों का मैथमेटिक्स मेंटोर। स्वागत करता हूं आपका आप ही के अपने Magnet Brains में, जो प्रोवाइड करता है 100% quality of free education kindergarten से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक। अगर आप लोग CBSE बोर्ड से तो आप लोगों के लिए तो Magnet Brains का इंग्लिश मीडियम चैनल है, लेकिन अगर आप लोग हिंदी मीडियम से तो घबराने की क्या बात है, आप लोगों के लिए Magnet Brains का हिंदी मीडियम चैनल जहां पे आपको मिल जाता है क्लास सिक्स से लेकर क्लास ट्वेल्व तक वही क्वालिटी वाइज और वही फ्री एजुकेशन जो आपको यहां दी जा रही थी, वो भी वो भी वो भी with coverage UP board, Delhi board, Bihar board, Rajasthan board और आपका प्यारा प्यारा एमपी बोर्ड। इतना ही नहीं, यहां पे आपको मिल जाते हैं ढेरों सारे प्रैक्टिस क्वेश्चन जिनकी मदद से आप लोग प्रैक्टिस कर सकते हो और बढ़िया बढ़िया नंबर भी लेके आ सकते हो। और अगर आप हमारे E-बुक्स या E-Notes अवेल करना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डलवा दिया गया है, आप वहां से जाके अवेल कर सकते हो। तो थोड़ा जल्दी से आ जाइए, देख लेते क्या करना है। Class ninth mathematics triangle chapter number seven में आज हम लोग बात करने वाले NCERT Examples और एग्जाम्पल्स होने वाले सेवन और एट, तो बड़े ही ध्यान से देखने ये दोनों एग्जाम्पल्स। आ जाओ, सबसे पहले हम लोग एग्जाम्पल नंबर सेवन को समझते हैं और इससे पूछते हैं कि इसको चाहिए क्या या फिर ये क्या मांगना चाह रहा है। समझो बात को। एग्जाम्पल नंबर सेवन बोल रहा है ए बी आपके पास एक लाइन सेगमेंट है, ए बी आपके पास एक लाइन सेगमेंट है, ठीक है। पी और Q are points on opposite sides of AB such that each of them is equidistant from the point A और बी। अब क्या बोल रहा हूं मैं, अब मैं ये बोल रहा हूं कि P और Q side A मतलब लाइन सेगमेंट AB के अपोजिट पॉइंट्स हैं, और जो P है ना वो इक्वल डिस्टेंस पर है A से भी और B से भी, और ये जो Q है ना वो इक्वल डिस्टेंस पर है A से भी और B से भी। तो इतनी बात भी क्लियर हो गई। हमें शो करना है कि जो लाइन PQ है ना वो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है AB का। हमें ये शो करना है कि ये जो PQ है ना ये परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है AB का। तो अब AB का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर कैसे शो होगा, ये कि आपको कोई भी एक एंगल को 90 डिग्री प्रूफ करना होगा। गुरुजी आपको कोई भी एक एंगल को 90 डिग्री प्रूफ करना होगा। कोई एक एंगल कौन सा, चाहे आप ये वाला कर दीजिए, चाहे ये कर दीजिए, चाहे ये कर दीजिए, चाहे ये कर दीजिए। अगर एक हो गया तो बाकी सब 90, और अगर 90 हो गया तो वो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर हो गया। सिंपल सी बात है कि नहीं है? बहुत ज्यादा सिंपल है। तो आइए हम लोग इसका सबसे पहले तो सॉल्यूशन में गिवन का स्वागत करेंगे। तो गिवन अगर देखा जाए तो गिवन क्या क्या है? गिवन है आपके पास पीए बराबर पीबी। क्या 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 गिवन है आपके पास? पीए बराबर क्या? पीबी, ठीक है। और क्यूए बराबर क्यूबी, क्या? क्यूए बराबर क्यूबी, क्यूए बराबर क्यूबी। अच्छा, और क्या गिवन है? बस सर इतना ही गिवन है ना, बस बाकी तो हम लिख देंगे कि एक लाइन सेगमेंट ए बी है, पी और क्यू उसके अपोजिट पॉइंट है, और पी ए और बी और क्यू ए और बी से क्या है, इक्वल डिस्टेंस पर है, ठीक है। अब हमें शो क्या करना है, तो टू प्रूफ की बात आ जाएगी।
हमें यह प्रूफ करना है कि ये जो PQ है ना, ये परपेंडिकुलर है किसके? AB के। PQ is perpendicular to AB। मतलब मेरा तो ऐसा कहना है कि कोई भी एक एंगल को 90 डिग्री प्रूफ कर दो, और मैं कोशिश करूंगा कि मैं इस एंगल को क्या करूं, 90 डिग्री प्रूफ कर दूं। मैं सीधा सीधा यही लिख रहा हूं ब्रैकेट में कि मैं एक चीज प्रूफ कर लूंगा कि angle ACP is equals to 90 degree, ठीक है, इज इक्वल्स टू कितना, 90 डिग्री। अब जरा आ जाओ और बात कर लेते हैं हम लोग प्रूफ की। किसकी? प्रूफ की। <clears throat> अब प्रूफ ये चीज होगी कैसे? अब मेरा जो दिमाग कह रहा है वो सुनो आप लोग। तो सबसे पहले मेरा जो दिमाग कह रहा है, मेरा दिमाग ये कह रहा है कि भैया एक बार ना मैं पूरा ट्रायंगल ले लूं। क्या करूं? पूरा ये ट्रायंगल ले लूं। देख पा रहे हो आप लोग, एक तो ये ट्रायंगल ले लूं, अच्छा, और एक मैं ये वाला ट्रायंगल ले लूं। कौन सा? ये वाला। अब इन दोनों ट्रायंगल में आपको दिख क्या रहा है वो बताओ। अब इन दोनों ट्रायंगल को मेरा मोटिव है कि मैं कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करूं। सुनना बहुत ज्यादा ध्यान से। मेरा मोटिव है कि मैं इन दोनों ट्रायंगल को, ये पूरे ये पूरे ट्रायंगल को कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करूं, और मैंने करने की कोशिश भी करी, मैंने तो करने की कोशिश भी करी। अब करा कैसे? मैंने बोला कि ये रेड वाले की जो साइड है वो इस येलो वाले के बराबर है। क्यों? क्योंकि भैया पीए और पीबी बराबर है ना यार, बराबर है। और जो ए क्यू है वो इस बी क्यू के बराबर है, बिल्कुल। और जो पी पी क्यू है और पी क्यू है दोनों में कॉमन है, तो ये दोनों ट्रायंगल क्या हो जाएंगे? कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे। ये बात ठीक है? ठीक है। कॉन्ग्रुएंट प्रूफ हो जाने के बाद ये वाला एंगल और ये वाला एंगल आपस में क्या हो जाएंगे? बराबर हो जाएंगे by CPCT, corresponding parts of congruent triangles. ठीक है, बस बड़े आराम से। अरे एक घंटा लगेगा ना, एक घंटा लगेगा, दो घंटे लगेंगे, तीन घंटे लगेंगे इस क्वेश्चन में, हम लगाएंगे। लेकिन इसके बाद अगर ये क्वेश्चन एग्जाम में आ गया तो हम करके आएंगे, बात खत्म, हम करके आएंगे। ठीक है, तो कौन सा ट्रायंगल ले रहा हूं आप समझ गए बात को, कौन सा? पी ए क्यू और P B Q. In triangle P A Q और triangle P B Q and triangle P B Q. अब इन दोनों ट्रायंगल में मैंने क्या बोला कि इस वाले ट्रायंगल की जो ये वाली साइड है, इस वाले ट्रायंगल की जो ये वाली साइड है वो इस वाली साइड के बराबर है। हाँ यार भाई यार बिल्कुल बराबर है। चलो तो बस, और ऐसे ही ये वाली साइड जो है वो ये वाले साइड के बराबर है, बिल्कुल बराबर है। और ये जो है दोनों में कॉमन है, तो दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट होगा by side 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 similarity, oh congruency criteria, congruent होगा, है ना। ठीक है, तो आपके पास पीए बराबर PB, reason sir given, okay. अच्छा अब सुनना, पीए बराबर पीबी और क्यूए बराबर क्यूबी, क्यूए बराबर क्यूबी, क्या गिवन, ये भी ठीक है। अब PQ और PQ दोनों में कॉमन, PQ बराबर PQ दोनों में कॉमन, तो उस हिसाब से triangle PAQ, therefore triangle PAQ is congruent to triangle, सुनना समझना देखना, is congruent to triangle PBQ। Reason क्या लोगे? By side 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 congruency criteria, side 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 congruency criteria, ठीक है, ठीक है। अब अगर ऐसा हो गया तो मेरा ये कहना है कि ये वाला और ये वाला क्या हो गए, एंगल बराबर हो गए, मतलब एंगल एपीसी, एंगल एपीसी बराबर angle BPC. Reason by corresponding parts of congruent triangle, दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट हो गए तो ये दोनों सीपीसीटी से बराबर हो गए, ठीक है। एक चीज तो ये हमने क्या कर दिया, प्रूफ कर दिया। अब क्या करूं वो सुनो, अब मेरे दिमाग में क्या फिल्म चल रही है वो सुनना बहुत ज्यादा ध्यान से। अब मेरा मन चल रहा है कि मैं इन दोनों को कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करूं, कौन कौन से, इन दोनों को। उससे क्या होगा, उससे ये होगा कि ये वाला जो एंगल है और ये वाला जो एंगल है वो दोनों क्या हो जाएंगे, बराबर हो जाएंगे। अगर बराबर हो जाएंगे फिर आगे की बात को समझेंगे। सुनो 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 सुनो, ठीक है। अब आपको समझ में आएगा कि भाई आपने ये दोनों ट्रायंगल को लिया क्यों, आपको आपने ये दोनों ट्रायंगल को लिया क्यों, आपको अब समझ में आएगा। तो अब थोड़ा यहां पर करूंगा मैं, ठीक है, यहां पर कर सकता हूं, चलो यहां पर कर रहा हूं। अब सुनना बहुत ज्यादा ध्यान से कि मैं कर क्या रहा हूं। अब क्या कर रहा हूं मैं, इन ट्रायंगल पीएसी और कौन सा ट्रायंगल पीबीसी, पीएसी और पीबीसी ले रहा हूं मैं, ठीक है। क्या ले रहा हूं मैं, ले रहा हूं ये पीएसी और ये वाला पीबीसी और ये वाला पीबीसी। अब मैं इन दोनों को कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करना चाह रहा हूं, पता है क्यों? क्योंकि मैंने अगर इन दोनों को कॉन्ग्रुएंट प्रूफ कर दिया तो ये वाला एंगल इस वाले एंगल के बराबर हो जाएगा। अगर ये वाला एंगल इस वाले एंगल के बराबर हो जाएगा तो क्योंकि ए बी एक लाइन सेगमेंट है तो इन दोनों का सम क्या हो जाएगा, 180 के बराबर। अब 180 के बराबर हो जाएगा तो दोनों एंगल सेम हो जाएंगे। आपको करके बता देता हूं, अगर ऊपर से जा रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है, अभी नीचे से जाने लगेगा। तो अब आपके पास ये दोनों ट्रायंगल है, आपका मोटिव है इन दोनों ट्रायंगल को क्या करना है, कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करना है। अच्छा तो भैया कॉन्ग्रुएंट प्रूफ कर लेंगे, ये वाली जो साइड है वो इस वाली साइड के क्या है, बराबर है, और आपके पास ये वाला एंगल और ये वाला एंगल अब इक्वल है, ये सीपीसीटी से प्रूफ करके आया ना पीछे, ठीक है। और ये वाली जो साइड है वो ये वाली साइड के क्या है, बराबर है। तो अब सुनो, ये वाले ट्रायंगल और ये वाले ट्रायंगल दोनों कॉन्ग्रुएंट हो गए। कैसे? साइड एंगल साइड, फिर से side angle side congruency criteria से। अब अगर ये दोनों कॉन्ग्रुएंट हो गए तो ये बराबर ये हो जाएगा बाय सीपीसीटी। आप पहले तो लिख लो क्या कि सर जो एपी है वो बीपी के बराबर है। अगर कोई पूछे तो क्या बोलोगे? अरे गिवन है भैया, क्या बोलोगे? गिवन है, ठीक है। और ट्रायंगल एंगल एपीसी बराबर एंगल बीपीसी बराबर एंगल बीपीसी। अब इसमें रीजन क्या लिखोगे? प्रूव्ड अबव। क्या? प्रूव्ड अबव, ये प्रूफ किया ना सीपीसीटी से। उसके बाद पीसी बराबर पीसी कॉमन, दोनों ट्रायंगल में क्या है? कॉमन है। ओके, <clears throat> अगर ऐसा हो गया तो आप ये चीज बोल दोगे कि जो ट्रायंगल पीएसी है ना, पीएसी मत बोलो, फिर आप, आप ऐसे बोलो कि भैया एपीसी, क्या? Triangle APC is congruent to triangle BPC, reason by side angle side congruency criteria. और अगर ऐसा हो गया तो आप क्या बोल दोगे कि ये वाला जो एंगल है वो ये वाला एंगल के बराबर हो जाएगा बाय सीपीसीटी, ठीक है। तो आप क्या बोल दोगे? सो एंगल पीसीए, एंगल पीसीए बराबर एंगल पीसीबी। ये फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी नहीं है, ये एक एंगल है, ठीक है। रीजन क्या दोगे? By corresponding parts of congruent triangles. चलो बहुत शानदार तरीके से आपने इसको कर डाला, लेकिन अभी भी आपका काम पूरा नहीं हुआ। अब क्या करना है, अब सुनना बहुत ज्यादा ध्यान से। क्या लिखना है यहां पे? Since AB is line segment, तो अगर एबी आपके पास एक लाइन सेगमेंट है तो आप ये बोल सकते हो ना कि इस एबी लाइन सेगमेंट पे ये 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 इस एबी लाइन सेगमेंट पे ये वाला एंगल और ये वाला एंगल का सम कितना होगा? 180 डिग्री। रीजन लीनियर पेयर। <coughs> तो मैंने लिख दिया since AB is a line segment, तो angle ACP, angle ACP plus angle BCP बराबर कितना? 180 डिग्री। रीजन लिख देना क्या? लीनियर पेयर, लीनियर पेयर।
ठीक है, अब जैसे ही आपने लीनियर पेयर लिखा तो आप अब सुनना ध्यान से, आप एसीपी की जगह पे तो एसीपी ही लिखो, मेरे को कोई एतराज नहीं है। आप बीसीपी, बीसीपी सुनना, बीसीपी बोलो या पीसीबी बोलो, आपके पास आ यही वाला एंगल रहा है, तो इस पीसीबी की जगह पे आप पीसीए लिख सकते हो, है ना, मतलब एसीपी लिख सकते हो, तो बराबर कितना 180 डिग्री। अब दो गुना ऑफ एसीपी प्रद्युमन नहीं है ये, बराबर 180, तो एंगल एसीपी यहां से कितना आ जाएगा सर जी, 90 डिग्री आ जाएगा, और यहां पे बात हो जाएगी इसकी खत्म। तो हमने इसको प्रूव कर दिया कि क्या बोल दोगे आप, अब आप नीचे लिख देना क्या कि PQ is the perpendicular bisector of AB। समझ गए, ऐसे करना इसको। एक बार जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो, मस्त वाला प्यारा वाला। मैं जानता हूं, मैं समझ पा रहा हूं कि टाइम लगा होगा, नो डाउट टाइम लगा होगा, ये बात पक्की है, लेकिन समझ में आया है वो बड़ी बात है। समझ में तो आया, प्यार से करो, आराम से करो, एक एक चीज को समझ के करो ना तो दिमाग में बैठती है। और वही हमने किया है यहां पर, थोड़ा सा टाइम लिया है पर चीज समझ में आई आपको, ये बात आप बोलोगे। हमने क्या किया, हमारा मोटिव था कि इसको और इसको क्या करना है, हमें ये प्रूफ करना है कि पीक्यू परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है किसका, एबी का। तो मैंने क्या किया, मेरे पास ये वाले दोनों ट्रायंगल को लिया और दोनों ट्रायंगल को कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करके ये वाला एंगल और ये वाला एंगल बराबर बताया बाय सीपीसीटी। उसके बाद मैंने क्या किया, उसके बाद मैंने आधे आधे ट्रायंगल लिए और उनको कॉन्ग्रुएंट किया। अच्छा, मैंने पूरे लिए क्यों थे, क्योंकि जब मैं आधे लूंगा ना तो मेरे पास चीजें होनी चाहिए, तो मेरे पास ये नहीं थे, तो ये मैं लेके आया सीपीसीटी से, यहां पर ये मैं लेके आया सीपीसीटी से। फिर मैंने दोनों ट्रायंगल को क्या किया, कॉन्ग्रुएंट प्रूफ किया साइड एंगल साइड से इन दोनों को। अब मैंने क्या बोल दिया कि मैंने ये वाला एंगल ये वाला एंगल के बराबर बोल दिया by CPCT, same to same चीज हो गई, ठीक है। अब क्या किया मैंने, ए बी एक लाइन सेगमेंट थी तो इन दोनों का सम 180 डिग्री होगा और वो लीनियर पेयर बोलता ही ऐसा, तो बस पीसीबी की जगह मैंने एसीपी लिख दिया और बस एसीपी प्रूफ हो गया कितना, 90 डिग्री। तो ये बात पक्की हो गई भैया कि जो पीक्यू है वो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर है एबी का, हो गया। क्लियर है? स्क्रीनशॉट लेना है, लो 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 लो, स्क्रीनशॉट लेना जरूरी है, एक एक का स्क्रीनशॉट ले लेना, एक एक का स्क्रीनशॉट ले लेना। आ जाओ, अब जरा इसकी बात करते हैं। अब ये सर जी कौन है, पहले तो नमस्ते कर दो, है ना, पहले तो नमस्ते कर दो भाई मस्त तरीके से। चलो अब नमस्ते इज्जत बहुत दे दी, अब जरा इनको तोड़ा फोड़ी करते हैं। आ जाओ, एग्जाम्पल नंबर 8 क्या बोल रहा है कि P आपके पास एक पॉइंट है, समझना, P आपके पास एक पॉइंट है जो कि इक्विडिस्टेंस पे है फ्रॉम टू लाइंस L और M intersecting at point A।
आपके पास P एक पॉइंट है, ठीक है, जो कि इक्वल डिस्टेंस पर है। इक्विडिस्टेंस का मतलब समझना, इक्विडिस्टेंस का मतलब क्या है, इक्वल डिस्टेंस। ये जो आपके पास पॉइंट P है ना, ये इक्वल डिस्टेंस पर है, किससे, L से भी और M से भी। इक्वल डिस्टेंस मतलब कि ये जो डिस्टेंस है ना और ये जो डिस्टेंस है दोनों बराबर है, ठीक है। तो ये ऐसे लाइन खींची हुई है, मतलब ये दोनों बराबर है, ठीक है, इंटरसेक्टिंग पॉइंट ए। अब यहां पर L और M intersecting at point A, L और M intersect कर रही है पॉइंट ए पर, ठीक है। आपको शो करना है कि जो लाइन एपी है, आपको ये शो करना है कि ये जो लाइन एपी है ये बाइसेक्ट कर रही है एंगल बिटवीन देम। आपको ये प्रूफ करना है कि ये वाला जो एंगल है ना वो इस वाले एंगल के क्या है जी, बराबर है। अगर ये दोनों एंगल को बराबर बोल दोगे ना तो आप ये बोल सकते हो कि एपी एंगल ए को बाइसेक्ट कर रहा है, और आपको यही शो करना है, show that the line AP bisects the angle between them. Between them मतलब ये वाली और ये वाली को बाइसेक्ट करना मतलब बराबर प्रूफ करना। अब कोशिश तो कर सकते हैं यार हम, एटलीस्ट अब कोशिश तो कर सकते हैं। तो हमने कोशिश करी, हमने दिमाग लगाया, हमने बोला कि यार एक काम करते हैं, हम एक ये वाला ट्रायंगल ले लेते हैं और एक हम कौन सा ट्रायंगल लेते हैं और एक हम ये वाला ट्रायंगल ले लेते हैं यार। अब इन दोनों ट्रायंगल को मैंने क्या किया, कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करने की कोशिश करी। कॉन्ग्रुएंट प्रूफ मैंने इनको ऐसे किया कि मैंने ऐसा बोला कि यार चलो ठीक है, ये वाली जो साइड है ना वो ये वाली साइड के बराबर है, ये बात आप मान गए, ठीक है। ये वाला जो एंगल है वो ये वाले एंगल के बराबर है, है ना, 90 90 ईच, 90 90 ईच, ये क्वेश्चन में गिवन है, क्वेश्चन में गिवन है। और फिर मैंने बोला कि एपी और एपी दोनों में कॉमन है। तो अब सुनो, ये दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट हो गए, कैसे, राइट एंगल आया, ठीक है, हाइपोटेनस आई राइट एंगल के सामने वाली साइड को हाइपोटेनस बोलते हैं, तो राइट एंगल हाइपोटेनस और एक साइड, राइट एंगल हाइपोटेनस और एक साइड, दोनों ट्रायंगल को मैंने आरएचएस कॉन्ग्रुएंसी क्राइटेरिया से कॉन्ग्रुएंट प्रूफ कर दिया। और अगर ऐसा हो गया तो ये वाला जो एंगल है वो ये वाले एंगल के बराबर हो गया बाय सीपीसीटी। समझ गए बात को? अरे समझ गए कि नहीं समझे? समझ गए। तो अब मैं बहुत ज्यादा प्यार से, बहुत ज्यादा अच्छे से आपको ये बता रहा हूं कि हम करना क्या चाह रहे हैं। अब सुनना देखना, यहां पर मैं ये वाला एक ट्रायंगल लूंगा और एक ट्रायंगल लूंगा ये वाला, ठीक है, ये दोनों ट्रायंगल मैं अभी ले रहा हूं। तो बस अब आपको बढ़िया तरीके से यहां पर कुछ भी नहीं करना, सिर्फ लिखना है। क्या करोगे, गिवन लिखोगे। गिवन में क्या लिखोगे कि P is equidistance from two lines L और M। अरे ये भी मिट गया क्या? क्या लिखोगे, P is equidistant from two lines L और एम। और अगर ऐसा है तो आप क्या बोल दोगे, आप ये बोल दोगे कि पीबी और पीसी आपस में क्या है, बराबर, ठीक है। सो पीबी बराबर क्या है, पीसी है, ये चीज गिवन है। अच्छा, आपके पास ना ये वाला जो 90 डिग्री का एंगल है और ये जो 90 डिग्री का एंगल है ये बराबर है, तो आपके पास एक चीज और गिवन है कि एंगल पीबीए बराबर एंगल पीसीए, ये चीज तो यार गिवन है। अब गिवन गिवन वाली तो पूरी चीज लिखूंगा ही ना मैं, ठीक है। अब आ जाते हैं बात टू प्रूफ पे। तो टू प्रूफ में क्या दिया हुआ है, हमें ये प्रूफ करना है कि एंगल बी ए पी, बाप नहीं है ये, ठीक है, देख, और सी ए पी कैप, ठीक है, जो तुम टोपी पहनाते हो ना, किसको पहनाते हो वो तो अब मुझे एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है। तो angle B A P is equals to angle C A P, ये आपको प्रूफ करना है। और ये प्रूफ करना है मतलब क्या करना है आपको, मतलब ये करना है कि जो लाइन ए पी है ना बाइसेक्ट कर रही है एंगल ए को, एपी बाइसेक्ट एंगल ए, ठीक है, आपका ये प्रूफ हो जाएगा जब आप इन दोनों एंगल को बराबर बता दोगे। अब सुनना, समझना और देखना। तो अब आप क्या कर रहे हो, प्रूफ कर रहे हो। <clears throat> कैसे करोगे भैया, एबीपी लोगे और एसीपी लोगे, ये प्रद्युमन हमेशा आ रहा है यार। In triangle ABP and triangle ACP, दोनों ट्रायंगल में जब मैंने देखा तो मुझे ये पता चला कि इस वाले ट्रायंगल में ये बीपी और इस वाले ट्रायंगल में ये पीसी बराबर है, बीपी बराबर PC, reason sir given, reason given. अच्छा, ये वाला जो एंगल है और ये वाला जो एंगल है वो आपस में क्या बराबर है, 90 डिग्री। अच्छा, रीजन सर फिर से भाई गिवन, एंगल पीबीए बराबर एंगल पीसीए, रीजन गिवन, ठीक है। और जो एपी है वो एपी दोनों में कॉमन है, एपी बराबर एपी, रीजन कॉमन, एपी बराबर एपी कॉमन। तो अब क्या हो जाएगा, ट्रायंगल एबीपी, तो क्या हो जाएगा, so triangle ABP is congruent to triangle ACP, रीजन क्या दे दोगे? By right hypotenuse side congruency criteria. क्या दे दोगे? By right angle side congruency criteria, ठीक है, आरएचएस। अब अगर ऐसा हो गया तो आप क्या बोल दोगे कि ये वाला जो एंगल आ रहा है वो ये वाले एंगल के बराबर है, तो एंगल बी ए पी क्या लिख दोगे? देयरफॉर एंगल बी ए पी बराबर एंगल सी ए पी। और रीजन क्या दे दोगे? रीजन दे दोगे by corresponding parts of congruent triangles. Simple सा था, मैं ऐसा समझाता हूं कि अगर एक बार में समझ में नहीं आ रहा तो बढ़िया तरीके से थोड़ा टाइम लेके समझाता हूं, लेकिन वो चीज को मैं बढ़िया तरीके से मस्त तरीके से समझाता हूं। अब आपका काम है कि आप इसको स्क्रीनशॉट ले लो बस। तो आपका अगर आपने दोनों एंगल को बराबर कर दिया तो आपने ये प्रूफ कर दिया कि जो लाइन एपी है वो बाइसेक्ट कर रही है एंगल बिटवीन देम, ठीक है, समझ गए। तो आप लिख देना यहां पे सो लाइन कौन सी है? AP bisects angle A, bisects angle A हो जाएगा। ये आपका एग्जाम्पल नंबर एट हो गया मस्त तरीके से। एक बार जल्दी से प्यारा वाला मस्त स्क्रीनशॉट ले लीजिए और बस यहां पर हमने दोनों एग्जाम्पल्स को मस्त तरीके से थोड़ा टाइम लेके समझा, लेकिन बढ़िया तरीके से समझा। तो यही काम है हमारे Magnet Brains का कि हमें तो आपको ऐसे ही क्वालिटी वाइज और फ्री एजुकेशन प्रोवाइड करना है, वो भी किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्व तक, अगर आप लोग CBSE बोर्ड इंग्लिश मीडियम से हैं तो, क्योंकि हमारे कुछ टॉप कोर्सेज हैं जो कि इंग्लिश और हिंदी मीडियम में अवेलेबल है। अगर आप लोग CBSE बोर्ड से हैं तो आप लोगों के लिए तो यही वाला चैनल है, जैसा कि मैं आपको बता चुका हूं, ये अब हमारा चैनल है जिसको आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, जल्दी जाओ यार, जल्दी से सब्सक्राइब करो, क्योंकि आप प्लेलिस्ट के ऑप्शन में जैसे ही जाओगे ना तो यहां पे आपको सारे ही टीचर के, सारे ही सब्जेक्ट के, सारे ही क्लासेस के, सारे ही टॉपिक्स के भी सब टॉपिक्स के वीडियोस एकदम अरेंज्ड फॉर्मेट में मिलते हैं। आप कम्युनिटी के ऑप्शन में अपनी नजरें बना के रखना, क्योंकि यहां पर आता है Magnet Brains का अपडेट। आप हमारा लाइव सेशन अटेंड कर सकते हो यहां से, आप हमारा ऐप डाउनलोड कर सकते हो, Grab E-Notes के ऑप्शन में जाएंगे तो यहां से आप हमारे E-Notes अवेल कर सकते हैं, आप हमारी वेबसाइट विजिट कर सकते हैं। ये वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आप हमें फॉलो कर सकते हो भैया Facebook, Instagram, Twitter, Telegram, WhatsApp पे। E-Notes या ई बुक्स अगर अवेल करने हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डलवा रहा हूं, आप वहां से जाके अवेल कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर आपका कोई दोस्त, यार या कोई भी रिश्तेदार अगर हिंदी मीडियम से है तो उसको बोल दीजिए टेंशन लेने की बिल्कुल भी बात नहीं है, क्योंकि Magnet Brains लेके आ गया है एक बहुत बड़ी खुशखबरी। जी हाँ, Magnet Brains Hindi medium channel जो प्रोवाइड करता है क्लास सिक्स से लेकर क्लास ट्वेल्व तक एकदम क्वालिटी वाइज और फ्री एजुकेशन, वो भी हिंदी मीडियम में विद कवरेज। आ जाओ, तो विद कवरेज में Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board, हमारे कुछ और भी कोर्सेज हैं जिसका नाम है वैदिक मैथ्स क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश। तो आज के सेशन में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए बाय बाय, अपना ध्यान रखें और हमेशा की तरह एक ही चीज बोलूंगा दोस्त कि पढ़ाई करते रहें, वो बहुत ज्यादा जरूरी है। Bye bye.